अचानक उसकी नजर प्रत्वी की सुन्दर देवी पर पड़ी, जिसे टेरा कहा जाता था, मूनलो को तुरंत उससे प्यार हो गया, वो चंद्रमा से उतर कर प्रत्वी पर आया, और वो टेरा की सामने जुक्या, जैसे एक पेल भूल पकड़े हुए हूँ, और उसने उससे प बहुत प्रभावित हुई, वो हसी, मूनलो ने उसका दिल जीत लिया, मूनलो ने जल्द ही सुन्दर नदी की किनारे एक महल बनाया, ये धरती का सबसे सुन्दर महल था, टेरा बहुत प्रसन थी, जल्द ही टेरा और मूनलो के यहां बच्चे का जन्म हुआ, और उसे आश राजकुमारी वसंत नाम की खोशना की, टेरा और मूनलो बहुत प्रसन थे, जैसे जैसे सुन्दर राजकुमारी वसंत बड़ी होती गई, उसके कई प्रेमी आएं, लेकिन उसने उनमें से किसी को पसंद नहीं क्या, वो अपनी मा के साथ अपने प्यारे महल में रह कर खु कित रह गई, क्योंकि संशाइन सबसे सुन्दर देव थे, जिसे उसने आप तक देखा था, नमशकार सुन्दर राजकुमारी वसंत, मेरा नाम संशाइन है, और मैं आपके पास शादी में आपका हाथ मांगने आया हूँ, राजकुमारी वसंत एक बार फिर उदास हो गई, ओ, शक्तिशाली संशाइन, मैं अपनी मां को नहीं छोड़ सकती, क्योंकि मैं उन्हें बहुत प्यार करती हूँ, मैं आपसे माफी मांगती हूँ, संशाइन चला गया, और अगले दिन, जब सूरज निकला, तो संशाइन फिर महल में आ गया, हे सुन्दर राजकुमारी वसंत, क्रिपया बाहर आएं, उसकी आवाज सुनकर, राजकुमारी वसंत एक बार भे बाहर आई, ओ, आपको देखकर बहुत प्रसन हूँ, और मुझे भी आपको देखकर खुशी हुई, और मैं तुमसे दूर नहीं रह सकता, तुम्हारे माता क प्रती प्रेम को भी समझता हूँ, इसलिए मैं एक प्रस्ताव लेकर आया हूँ, और वो क्या होगा, मुझ से शादी करो, मेरे साथ मेरे राज्य में आओ, नो महीने मेरे साथ रहो, और बाकी तीन महीने अपनी मा के पास, राजकुमारी वसंत मुस्कुराई, क्योंकि उसी संशाइन का प्रस्ताव काफी पसंद आया था, वो मान गई, और तुरंट ही उनकी शादी हो गई, शादी के बाद उसने अपने माता पिता से विदाई ली, और वो संशाइन के साथ चली गई, शादी की कुछ दिनों के बाद में मून लोड टेरा के पास आया, हे प्रिये, मुझे लोगों की देख बाल के लिए राज्य वापस जाने का समय आ गया है, लेकिन मेरे बारे में क्या, मैंने हमेशा तुम्हे मेरे साथ आने के लिए कहा है, लेकिन तुम कव ही नहीं आती, तुम अपना महल नहीं छोड़ना चाती हो, हाँ, मैं प्रत्वी को नहीं छोड़ना चाती, मैं तुम्हारा इंतिसार करूँगी, उन्होंने एक दूसरे को गले लगाया, मून लोच चले गए, टैरा बिलकुल अकेली थी, जैसे ही वो एक खनी जंगल में पहुची, उसने वहाँ से बाहर निकलने का फैसला किया, लेकिन वहाँ उसे ठंड द बहुत समय हो गया, मैंने भी तुमसे कुछ अधिक ही सोच लिया, मैं तो यहाँ आई हूँ, तुम्हारी रक्षा के लिए, चलो, जम जाओ टैरा तुरंत बर्फ से ढग गई, और वो जम गई, अब ये धर्ती मेरी है, और शीगरी प्रत्वीत बर्फ से ढग गई इस भात की जानकारी, मूनलो को उसके पंत्री ने दे, उन्होंने तुरंत अपने मंत्री से संशाइन के साथ एक गुप्त बैठक की व्यवस्था के लिए कहा सेर, आपको गुप्त रूप से संशाइन से मिलना चाहिए ताकि फ्रोस्ट को पताना चले सही कहा बुद्धिमान मंत्री ने एक विचार सुझाया और उसके बाद, मूनलो ने सूर्य और प्रत्वी को आमने सामने कर दिया और इससे ग्रहन लगा मूनलो ने संशाइन और वसन से बात चीत की और उन्हें सब कुछ समझाया संशाइन को गुस्सा आ गया मैं गर्मी से पाला पिगला दूँगा मूनलो ने हाँ कहा और फिर वो रास्ते से हट गया संशाइन ने ठंड पर अपना प्रकोप फैलाया और जल्दी ही सारी बार पिगलने लगी ये क्या हो रहा है सूरी की किरने बहुत शक्तिशाली थी वो तुरंट समझ गई कि ये संशाइन है ठीक है रुको मैं तब तक नहीं रुकने वाला जब तक आप टेरा को मुक्त नहीं कर देते मैं करूंगी लेकिन मेरी एक शर्त है उसे आजाद करो या मैं तुम्हें पिगला दूँगा कोई शर्त नहीं है अच्छा तो आगे बढ़ो मुझे पिगलाने से पूरी प्रत्वी पर बाढ़ा जाएगी और इसी ठीक होने में बहुत समय लगेगा संशाइन स्थाब्द रह गया वो सही है उससे पूछें कि वो क्या चाती है संशाइन गुस्से से भड़ा कुठा मैं भी चली जाती हूँ लेकिन जब हर साल राजकुमारी वसंत चंद्रमा पर चली जाएगी तब प्रत्वी पर मेरा राज्य होगा पूरे नौ माह के लिए ये ये सही नहीं है नौ महीने का ठंडा तापमान धर्ती को नुकसान पहुँचाएगा मेरे पास कारनामों के लिए कहा जाने वाला है हमने उसे हर साल तीन महीने के लिए नानी के घर भेजने का फैसला किया है ताकि वो प्रत्वी के बारे में कुछ सीख सके और बारिश कर सके ओहो ये क्या फिर एक शिशू ये बच्चा संशाइन और प्रिंसिस स्प्रिंग का बेटा है ठीक है चार महीने और यही दो महीने रुको तुम दोनों देखो मेरी माईक मूर्ती की तरह बन गई है बस तीन महीने बस तीन महीने अब हर साल सिर्फ तीन महीने तुमें मिलेंगे या फिर छोड़ दो, अच्छा ठीक है, मैं तुम सब को अगले साल देखूंगी इतना कहकर, वो घायब हो गई राजकुमारी बसंत एक बार फिर प्रत्री पर पहुँच गई और प्रत्री सुन्दर लगने लगी टेरा से पर्फ बिगल गई और वो एक बार फिर मुक्त हो गई मा, मैंने एक बेटी को जन्म दिया है वो पारिश का महारती बनने जा रहा है हमने उसका नाब मौनसून रखा है और वो हर साल तीन महीने के लिए आप से मिलने आएगा ओ, कितना बढ़िया मैं बहुत प्रसंद हूँ मेरी बजजी और इसी लिए हर साल राजकुमारी बसंद तीन महीने के लिए टेरा की यात्रा के लिए आती है और प्रत्वी खिल जाती है तब संशाइन बसंद को लेने के लिए आते हैं और उनके साथ धरती बर ग्रीश मृत्व आती है और फिर मौनसून घूमने आता है और तीन महीने बारिश बरसा आता रहता है और फिर जब वो चला जाता है तो ठंड साल के आखरी तीन महीनों में उसके साथ आती है और सर्दी होती है और टेरा उसने सभी मौसमों को प्यार से अपने गले लगाया और उनके साथ प्रत्वी फलने भूलने लगी कहानी समात्त हुई